चलो जी लास्ट थाइम और देखलो आप इसको फिर इसके बाद ये अलवीदा में अबन टू उमीद करता हूं वाइस रिकॉर्ड रही हो वरना गोप्रो में अगर आवाज रिकॉर्ड नहीं होती है घड़बर हो जाती है फिलाल अबे उड़ जा अबे उड़ जा मैं तो उड़ गया तू तो उड़ जा और इस तो अभी वजने है तूवा के 558 और हम लोग निकल रहे घर से सीधा नेपाल के लिए तो नेपाल तो सब जाते रहते हैं और बाइकृप करते रहते हैं इसमर खासिएत क्या है भाई ढिखो ऐसा है नेपाल तो वम्मारे लेंच के तूव तलु कि दिखा है बट नेपाल वालों को भी बिलिब निय होग अगर मेन तो बदाओ कि मेरे मेरा मिशन है जैसा मैंने सुना है कि कितना सच है इसमें कहते हैं कि लदाफ इसका के बच्चा है तो आसपास भी नहीं है तो भाई अगर कि अपने लिए बहुत बड़ी सीमेंट होईगी एक टास्पेरेंट सा हिटन स्टार हमारे तो कंदों पर आड़ जाएगा तो बड़ी खुशी होगी कि हम एडवेंचर सीकर्स हैं में एडवेंचर सही है और दिस इस दड्रिप विच फुल्फिल अवर ड्रीम डिफिनिटली तो इस ट्रिप की जब सम लोग प्रप्रेशन करें और जिसको भी अम लोग बता रहें कि हाँ जी बूसा से इस बार हम लोग मनांग करेंगे नेपाल का तो मतला वो दो मिनिट के लिए साइलेंट मोड बे चला जा रहा है और सोच रहा है कि यहां भी पाएंगे वहां के रो यह तो अब आने वाले व्लोग भी आपको बताएंगे तो पाजी फटा फट पैक अप खिक करें अग्या पर्संट ब्रो आप इगल एक्साइड टो राइड निलिमा एं वाइड ओपन रोड पुली पुली सब्साइड चलो लडी अपुली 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 को चलो उसकी कहानी तो आपको मैं व्लोग में सुनाता रहता हूं अभी यह बाइक बहुत खुलत लग रही है चलने में बहुत मज़ा रहा है लेकिन अभी न सबसे पहले मैं आपको इसकी दो कमियां बचाता हूं अराम से बैठ कर तारीफ है तो मैं आपके साथ बाद में सबसे पहले जो दो कमिया वह आपको दिखाता हूं पहली कमी यह है कि जब हम लोग इसे साइड स्टेंड पर लगाते हैं यह दो कितना डाउन हो जाती है अब क्या है कि अब यह है इतनी लोडिड बाइक अब इसको उठाने के लिए ना अपने को हाथ का भी दम लगाना आपके सब के अंदर कॉमन बटन आता यह वाला उंगली का अब क्या होता है जब पास लेता हूं ना तो इसकी तेंग अपना इंडीकेटर आ जाता है और वो कब आठानी चलता जब मीटर में देखते हैं तो लेफ प्राइट अपना इंडिकेटर ओन होता है फिर यह आजात में है सैम दी थार थार दी सैम एक्चली इसका नम भी सैम है बहुत कंफ्यूजन होने वाला है इस वाली राइड के उपर अभी तो आगे मज़ा आएगा जब पिछवाडा दर्द होगा लोगी फ्रेम के अंदर हम लोग अब ऐसे बैठेंगे कितने सालों बाद ओ भाईया जी आया ना मज़ा अभी और स्वाद आएगा चलो एक्सप्रेस में चलते हैं और फटा फट करही सरहन देते हैं क्योंकि आप देखो लोगों का रियक्शन है ना जवर्दस्त क्या बता हूं मैं आपको हमने ना अभी ते 75 किलोमेटर कर लिया है और पता नहीं चला कैसे क्रूज हुई है मतलब मज़ा ही आ गया लेकिन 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 एक छोटी सी दिक्कत है हम व्लोगर्स की लाइफे पता नहीं कि वह अराम का दिन कब आएगा जब हम लोग फुल प्रपरेशन मतलब पहली कर लेंगे और चिल मारते में मतलब फुल रिलाक्स होने के बाद हम लोग राइड स्टाट करेंगे कैसे पाजी लगता है कभी आएगा यह दिन कभी नहीं आएगा ना सब मूम आया है पाजी के सब्सक्राइब करते रही है जब इस तरीगे से पैकिंग करते रही है क्या फुल्टूरा बनाया वहिया है वह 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 क्या ब्यूडिफुल लग रही है याँ सच में बहुत अट्रेक्टिव लग रहा है यह का गोल्डन कलर कासकर इसके रिम्स पहले ना मैं थोड़ा सा बहरा था वरी कि या थोड़ा जीब से लगेंगे लेकिन जोड़ा जिए निकलने के लिए रैडी लेकिन पते क्या है अभी जैसी पाजी आया इस तरह बाइक बैक करके दोने पाजी ने पूछा मुसे कि तुन्हें नाम रखा नहीं रखा तो मैं ते सोच रहा था वही पुराना निमबस 2.2 रख देंगे लिकिन पाजी ने सज़स्ट किया कि इसका नाम रखते है बेवी जी असे और वैसी भी आप देखो यार कुद देखो बजब पाजी के बास जी आसे बारोसो फचासा है ब्लैक अ यलो ब्लैक अ गोल्डन से वह लुक देती है तो इसका नाम बेवी जी असे रखी रहेते है तो फिर मैंटेन करना बहुत मुछील होता ह लेफ्ट और राइट साइड बहुत देखना पड़ते हैं वाव तरीमपाइक है यहाँ ड्रीमपाइक दूसे हो तो तो अब लग सोते होंगे कि मैं मोटो व्लाग कम क्यों करो है कि अप्रूस कर ने मैं अमजा रहें ना एक मन कहरें कि अभी ठोड़ा तना इसको एंजॉई कर लो मशीन को पड़ा इसको क्रूस कर कि अलगा अशा फिले रहे ह पर नहीं दोड आसा में को डर लगने ही लगता था लेकिन देखो आपके सामने मैं से 130 कुछ कर रहा हूं विच इस वेरी नॉर्बल फोट इस पाइड आफ तो बीकुछ अन से श्पीड पाइड नहीं दो टोड़े सामने पर खाम अन एका बाँ आख यू तो अट तो यह विचैसर अन्यों बढ़ टो बाँ अन्यों की सब्सक्राइट आप अधेर की आपकोपपर यह तो नो वंटरगे कि मसीद के उपर प्रेशर पढ़ रहा है कुछ बहुत जस्ट टेस्टिंग इतनी स्पीड में चलाती नहीं बस टेस्ट कर रहा था और पता भी नहीं लग रहा था कि भाईया यह उतनी स्पीड इजीली कवर कर लेगी कि चलो जी बेबी जी आसे की पेट पुजा के साथ-साथ अपनी भी थोड़ी सी पेट पुजा होगी एक्शली गर्मी कर टाइम आगे है ना तो हाइड्रेट रहना बहुत ज़रूरी है डी हाइड्रेशन हो जाएगा तो फिर भाईया लग गई वाट तो इसलिए थोड़ी थ बिल्कुल भी कर्मी लग रहे है लेकिन जैसे रुख जा रहे है पसीने पसीने हो जा रहे है तो एपरोक्स वी हैब ड़न वन सिक्स्टी किलो मेटर और इसका सेकेंड फिलप हुआ है खरीजने के बाद तो जब मैंने फिलप कराया था पांच शे किलो मेटर चली और अब ज अबने साथ चल रहे हैं यह चला रहा है हार्ली दूट्सन 440 और इसके उपर जो लगे सट अब लगा है वह अपने विशाल भाई का वी बीएफ बैक जो मैं लेके आए तो सौट लगेज तो अपने तो अपने साथ चली रहे है तो मैं यह वाले बैक इसको देजे ता हूँ कि इसके अज़र लगेज करी करना बहुत इज़ी है इवन इसको सेट अप करना भी बहुत इज़ी है और यह फर्स्ट टाइम राइडिंग भी कर रहा है तो यूनो इतना कॉम्प्लिकेटेट सेट अप नहीं होना चाहिए कि यह इरिटेट हो जाए तो लोजी पहुँच ग यह पीना तो बनता है जो अभी मैंने किया है न यह तो पीना बनता है क्रूषी से रुख गई थी जो अभी मैंने के अ किया जब मैं अपनी पुरानी वाली बाइक चलाता तो हमाली थी उसमें जैसे कुरूज करते था हंडרג से उब पर और तो एक ना अनिस्टीबल ft2 होतथ लेकिन जो डर मेरकों से 100 क्रॉस करने पर लगा वही सेम डर मुझे है 150 के बाद फील हुआ लेकिन मैं इतना आपको पता है कि इतना कभी क्रूस करता नहीं हूँ नहीं बाइक है थोड़ा सा टेस्ट करने का मौका मिला खोले आई भी पर वह मैंने कर लिया लेकिन मैं कभी रिक कार होगी है ऐसा नहीं है मैं सिर्फ आपको ना डिफरेंसिस बता रहा हूँ कि पहले वाली बाइक में और अब वाली हिमालियन में कितना फरक है चलो पहले इसमें टॉप अप करा लेता है पेट्रोल का क्योंकि आप से इजह हम लोग लखनों क्रॉस करके रुखेंगे और यहां से लगबग होगा 250 क्लोमेटर तो बीच में कोई ब्रेक ना लेना पड़े पहले भरा लेता है पेट्रोल अब भर गया इसका पेट आपको यह दिक्कत नहीं आप तो यह मेरे को हटाना पड़ेगा क्योंकि इसका कोई यूज नहीं लग रहा है मुझे क्योंकि मेरा फ सब्सक्राइब करें तो देखता हूं आज कहीं भी पहुचेंगे तो अपने इसको हटा देंगे बाकी शुरू करते बागी की जरनी दुबारा टच करते हैं हाइवे क्योंकि खड़े होने पर जो गर्मी लग रही है ना भीया क्या ही बताओ मैं आपको बहुत हालत कराब कर कर दो गर्मी लगती है कि अड़ी यह जीकिन लगनों के टोल प्लाजो को हम लोग ख़ब करें लगनों पाओज रहा यार साच में थुप कि जए से कर दोप कि और गर्मी के जए से चो एलो जी कैसे हो कितना देर हो गया हो गया हम लोग कर रहे हैं अब यह तो कुछ जादे टैनिंग होगी नहीं यार अभी एक दिन में इतनी टैनिंग नहीं उते हैं रोगो आफ्टर एफेक्ट अपलाई कर तो जादा हो गया अब ठीक है रूम में लाइट थोड़ी कम थी हम लोग पहुच गए नियर अबाउट आयोधिया लखनो क्रॉस हमने कर दिया था प्लान तो पहुचने का लेकिन चलते जलते ठग गए था हमने सोचा यही लेते रूम तो कल करेंगे चक्दे पंटे नब्दे के लिए सवेरे आयोधिया रातनू नेपाल ना पाजी और यह ही नहीं समझा लखनों में रुखने का हमने सोचा कि बाहर निकलते हैं ताकि कल जब हम यहां से अपना अगे का ट्रिप कॉंटिन्यू करेंगे तो युनों हैक्तिक फ्री रहेगा और फटवट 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 लोग नेपाल के बॉर्डर पहुच भी जाएंगे तो यह बहुत बढ़िया नीटन क्लीन सा रूम रिजनेबल हमें मिल गया था और हमने अक्यूपाइट कर लिया बाकी अभी थोड़ी जर में खाना खाते हैं हां क्या हुआ अगर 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 रहा है क्या अगर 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 झाल